जय हिंद दोस्तों, welcome to ज्योतिर्मय। दोस्तों आज हम स्वागत करेंगे babaramdass जी का baba ki khari khoti से। Baba जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल।
जय श्री राम, जय जय श्री राम,
जय श्री राम। हरियाणा में जब लठ गाड़ दिए थे तो उस लठ को और मजबूत करके
सर, सर हरियाणा में लठ नहीं गाड़िया, बांस गाड़ दिया पूरा,
आ, बांस दे दिया।
बांस गाड़ दिया।
सॉरी सॉरी मेरी गलती।
लठ तो बहुत छोटा होता है।
हरियाणा में जो बांस काट दिया, ठीक से, हरियाणा में एक बांस काट दिया कत्ती, तो उस बांस काटिया पाछे उसने कति है ना भीतर गो के मानेंगे कि तुम हम, हाँ, तुम मतलब तुमने जून 2024 में जो मजाक समझ लिया, असली बीजेपी अब आई। 17 राज्यों के मुख्यमंत्री, कोई भी आओ, भीड़ जबरदस्त, दशहरा मैदान के अंदर तूफानी तरीके से एक जिसे कहते हैं आगाज किया है। और अगर हम जोड़े तो महाराष्ट्र और झारखंड का, एक तरफ बीजेपी जिसे कहते हैं ना जोश से लबालब, एक झटका लगा था और इतनी जल्दी हार मानने वाले नहीं है, और दूसरी तरफ कांग्रेस जो राहुल के पप्पूकरण, पुनः पप्पूकरण से दोबारा से दबाव में आ गई और जितने सहयोगी दल हैं वो कांग्रेस पर दोबारा से चढ़ गए। Baba जी मामले को आप किस नजर से देखते हैं? इस शपथ ग्रहण को शोबाजी, आगाज, लठ गाट देना, कति गो देना, बांस गो देना और बेराने के निके, क्या है ये? जी
आपने एक शब्द बहुत अच्छा इस्तेमाल किया हरिमोहन जी, राहुल गांधी का पुनर्पप्पूकरण हो गया। राहुल गांधी बीच में कुछ ज्यादा उड़ने लगा था। हरियाणा के उपचुनाव ने राहुल गांधी को वापस से पप्पू बना दिया और हर और कांग्रेस समर्थकों में और कांग्रेस के काडर में, एक तो वोटर है, एक काडर है, दोनों ने एक बात फिर से एस्टैब्लिश कर दी कि भाई ये पप्पू है, इसमें कोई सुधार नहीं हो सकता। अच्छा, जिस तरीके से राहुल गांधी बेबस और लाचार नजर आया ना, वो बता रहा था कि राहुल गांधी के बस की पॉलिटिक्स यार है नहीं, पार्टी इसके बस की है, रह नहीं गई चलाना। जिस तरीके से पार्टी पे कब्जा किया हुड्डा साहब ने। और सर मेरे जीवन का पहला ऐसा चुनाव है जहां एक मुख्यमंत्री ने सीधे सीधे पूरा चुनाव इस रणनीति से लड़ा कि कांग्रेस को 40 सीटों पे हरवाना है। मतलब जब स्ट्रेटजी बन रही थी तो उसमें था कि ये 40 तो हरवा देनी है सीट, ये 50 जीत लेनी है। ऐसी भी कोई स्ट्रेटजी और हाईकमांड देखती रहेगी। 17 सीटों पे ऐसे कैंडिडेट खड़े कर दिए जो कि जो आधिकारिक कैंडिडेट था उससे 3 गुना ज्यादा वोट ले गए। ऑफिशियल कैंडिडेट 15,000 वोट ले रहा है, बाकी कैंडिडेट 40,000 ले रहा है। और कांग्रेस ने जानबूझ के खड़े कर दिए, हुड्डा साहब ने खड़े कर दिए। तो सर इससे एक बात वापस एस्टैब्लिश हो गई कि राहुल गांधी एकदम टोटली बेबस, लाचार। और दूसरी चीज सर, बीजेपी ने एक चीज सिद्ध कर दी इस चुनाव में कि संगठन क्या होता है, काडर क्या होता है, और अगर बीजेपी अपनी वाली पे उतर जाए तो क्या कर सकती है। सर ये चीज और नैरेटिव कैसे सेट करना है, ये सारी चीजें बीजेपी संगठन ने, कार्यकर्ता ने, काडर ने, मतलब सब मिला के। आरएसएस क्या होती है, आरएसएस की ताकत क्या है, आरएसएस जमीन के नीचे अंडर करंट कैसे डेवलप कर सकती है, अंडर करंट को कैसे अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर लेती है, कैसे लहर बना लेती है। अगर आरएसएस अपने वाली पे आ जाएगी तो बीजेपी को कहीं से कहीं ले जा सकती है। सर ये सारी चीजें इस चुनाव में प्रूव हो गई।
बाबा जी दो से तीन सौ तीन पे ले गई आरएसएस। दो से।
अच्छा, इस, इस चुनाव, अच्छा अभी क्या है कि जो आज शपथ ग्रहण हो रहा है, जरा दो मिनट उस पर बात कर लेते हैं। शपथ ग्रहण हो रहा है जी दशहरा ग्राउंड में, और ऐसे आज मेरे कभी एक रिसेंट अभी दस मिनट पहले बात हो रही थी, मैंने कहा लेटेस्ट अपडेट ले लूं जरा।
हम्म।
बोले पूरे पंचकुला को ऐसे सजाया गया जैसे दीपावली पे जो सजावट होती है ना पूरे शहर में, पूरे शहर में ऐसी सजावट है। पूरी एनडीए आ रही है, सत्रह चीफ मिनिस्टर, पूरा Bhajpa high command including prime minister और आरएसएस लीडरशिप आ रही है। और जो मूड है वो जनसभा वाला है, आम पब्लिक को बुलाया गया है और यहां से भाजपा अपने महाराष्ट्र, झारखंड और यूपी के 10 सीटों का जो 9 सीटों का उपचुनाव है उसका शुभारंभ करेगी उस अभियान का यहां से आज से। आज जो वहां मोदी जी का जो भाषण होगा वो सुनने लायक होगा। अच्छा, यहां से आपको आज बीजेपी ट्रैक चेंज करती हुई भी दिखाई देगी अपना। अच्छा, एक चीज और, बीजेपी में एक रणनीतिक परिवर्तन जो मैं ये महसूस कर रहा हूं कि जो अब तक बीजेपी का जो नारा था ना मोदी जी का, सबका साथ सबका विश्वास सबका सबका सबका, वहां से वो बदल गया है और अब योगी जी का नारा चलेगा, कटोगे तो बटोगे, बटोगे तो कटोगे। ये जो नारा है ना, आज से अब अगले 5 साल तक जो मूल मंत्र रहेगा बीजेपी का वो ये रहेगा, बटोगे तो कटोगे, एक रहो नेक रहो। सबसे पहली बात वो आज से आपको दिखाई देगा। हालांकि इस नारे का रिजल्ट हम हरियाणा चुनाव में देख चुके हैं। अब एक चीज और सर, आज एक तरफ ग्रैंड सेलिब्रेशन होगा जब पंचकुला में, तो जो कांग्रेस का काडर, कांग्रेस तो मैं उसको बोलता नहीं हूं, हुड्डा कांग्रेस का काडर या हुड्डा समर्थक या वो लोग जो ये समझते थे कि सत्ता पे सिर्फ जाटों का अधिकार है, हर हालत में जाट ही चीफ मिनिस्टर बनना चाहिए, वो राजनीति यहां से अब कहां जाएगी? एक बड़ा, बहुत बड़ा जायज सवाल है ये कि आज के बाद अब, आज के बाद अब हरियाणा की राजनीति किस रास्ते पे चलेगी?
जेन्युइन, जेन्युइन
तो सर मुझे लग रहा है कि हरियाणा की जनता ने, किस जनता ने, हुड्डा समर्थक जनता ने एक बात को समझ लिया। सर 15 साल एक तो बहुत लंबा पीरियड होता है हरियाणा के लिए, तो 5 साल ही बहुत है, पर 10 साल बाद भी अगर गवर्नमेंट रिपीट होगी। कल मैं एक बार एक जगह बात कर रहा था तो वो जाट भाई था हमारा, बड़ा पक्का यार है हमारा, बोले baba दुख इस बात का नहीं है कि चुनाव हार गए, इस बात का दुख कौन है, दुख इस बात का नहीं है बुढ़िया मर गई
रंग पागी।
ना, दुख इस बात का है यमराज ने रास्ता देख लिया। मैंने पूछा क्यों कर भाई क्या हो गया? बोलिया इन 35 जात वालों ने फॉर्मूला मिल गया, इनको हाँ, हमें पॉलिटिकली कैसे डिफीट करना है, पॉलिटिकली सत्ता कैसे हासिल करनी है और अपने हाथ में बना के रखनी है, इसका फॉर्मूला मिल गया कि अगर 35 जात एक होके इसी तरह वोट करती रहेगी और लालच में नहीं फंसेगी, फ्रीबीज के लालच में नहीं फंसेगी, तो जाटों को, जाटों की गुंडागर्दी को, जाटों के इस दंभ को कि सत्ता पे तो सिर्फ हमारा हक है, सिर्फ हम ही सत्ता के लायक हैं, सत्ता सिर्फ हमारी होनी चाहिए, चीफ मिनिस्टर सिर्फ जाट ही होना चाहिए, ये जो दंभ है ना सर, इसका हमेशा के लिए इलाज कर दिया। तो आज के बाद मेरे, मैं ये मानता हूं कि जिन लोगों को ये दंभ था सर, वो आज के बाद थोड़ा सा मेलो डाउन होंगे। नहीं यार, इन बातों में कुछ नहीं रखा, एक रहो नेक रहो। अच्छा, आपको मैं, आपने एक ध्यान दिया होगा, खास तौर पे जब ये ओलंपिक के मेडल आते थे या ऐसा कोई अचीवमेंट होती थी, तो अचानक सोशल मीडिया पे बहुत सारे पेजेस सक्रिय हो जाते हैं, फलाना भी जाट है, फलाने भी जाट नहीं है, इतने मेडल जाटान ले लिए, सारे तो, सारे मेडल तो हमारे दौरे है, हम ही हैं सबसे तगड़े, हम ही हैं सबसे श्रेष्ठ। ये जो श्रेष्ठतावादी जो सोच थी ना, ये जो समाज में इन, अच्छा सर, सोशल मीडिया, इसका नाम सोशल मीडिया क्यों रखा है कि पूरा समाज इससे जुड़ा होता है, पूरा समाज इसको देखता है। तो सर जब ये जाट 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 चारों तरफ होती थी ना सर, जो बाकी 35 जात थी ना, उनको ये बातें बुरी लगती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल फलानी जाटनी मेडल ले आई, मैंने कहा अच्छा रहा ये जाटनी थी, मैं तो उसने इंडियन समझ रहा था, भारतीय समझ रहा था, उत्तरी ये तो जाटनी लिकड़े आई। भाई जो ओलंपिक में गया है वो हिंदुस्तान का रिप्रेजेंटेशन कर रहा है या थारी खाप का कर रहा है? बोले हम मलिक गोत की है। तो सर इस प्रकार की जो आप ये जो खोखली बातें करते हो ना भाई, जिसको हम भारत की बेटी बना रहे हैं उसको तुमने अपनी खाप की बेटी बना दिया। विनेश फोगाट के साथ क्या हुआ?
हुँ? अरे सर एक बात बताइए ना, विनेश फोगाट को जब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अपने घर पे आमंत्रित किया तो वो किसने आमंत्रित किया था सर? महामहिम राष्ट्रपति ने। जब पीएम हाउस में निमंत्रण आया था सर, तो वो प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी का इनविटेशन नहीं था, वो व्यक्तिगत व्यक्ति का, भारत के प्रधानमंत्री ने आपको इनवाइट किया था। जब उन्होंने आपको फोन किया था तो भारत के प्रधानमंत्री ने आपको फोन किया था। आपके लिए कितनी बड़ी ऑनर की बात थी। कहती मैंने फोन नहीं उठाया। अच्छा, इसको ये बहादुरी मान रहे थे, इनको ये नहीं पता कि बाकी जनता इसने क्यों कर ले रही है। अच्छा भाई, इतना घमंड हो गया तुम थारे में कि देश का प्रधानमंत्री फोन करो तुम फोन नहीं उठाते। अच्छा, इसको ये बहुत बड़ी बहादुरी मान रहे थे, क्यों जी? इसको ये बहुत बड़ी बहादुरी मान रहे थे। अच्छा, इसके बाद जैसे वो जो नाटक, वो तमाशा हुआ, वो स्पॉन्सर्ड भीड़ जिसने कि इनको एयरपोर्ट से रिसीव किया और बलाली गांव तक ले गए, तो बाकी सारा हरियाणा तो गया। तो ये तो एक जाति का, एक पॉलिटिकल पार्टी का आयोजन है। ये इसका मेडल ओलंपिक खेल के वापस आना बगैर मेडल, खाप मेडलिस्ट होना, ये तो एक जाति का आयोजन हो गया। ये तो एक जाति के खिलाड़ी बन के रह गई। तो सर ये जो ये जो जातीय पॉलिटिक्स का नंगा नाच पिछले कुछ समय से हरियाणा में हो रहा था ना, और इस प्रकार से जातीय दंभ अपने को अच्छा ये सर श्रेष्ठतावाद जो है ना, ये सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से ग्रस्त व्यक्ति को ये पता नहीं होता कि वह समाज में किस कदर आइसोलेट हो रहा है। जो आदमी बहुत ज्यादा है छाती चौड़ी करके मुझ न्यो और न्यो, मैं तो न्यो हूं, ओड खंडवा है मेरा, है, जो आदमी इस प्रकार से समाज में व्यवहार करता है, लोग उस वो लोग वो जानता नहीं कि वो समाज से आइसोलेट हो रहा है, धीरे धीरे कट रहा है। सर इस चुनाव की हार ने इस सामंती वर्ग को ये एहसास करा दिया है कि इस तरीके की सामंतशाही सोच अब समाज में नहीं चलेगी, सत्ता पे सिर्फ हमारा हक है, ये सोच नहीं चलेगी। और यहां से अब वो वापस जाएंगे और समाज में समरसता, सामाजिक एकता समाज के सभी वर्गों में सौहार्द का वातावरण पैदा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि बहुत से लोगों का घमंड टूट गया, इस चुनाव ने तोड़ दिया। ये सबसे बड़ा जो मैं ये मानता हूं कि इस चुनाव का रिजल्ट है ये कि बहुत से लोगों को कच्चे पे ले आया, कच्चे पे तार दिया। आ जाओ भाई धरातल पे आ जाओ जरा, बहुत दिन हवा में उड़ लिए, अब थोड़ा जमीन पे उतर जाओ, लैंड कर जाओ, बहुत दिन उड़ लिए। आज का सर शपथ ग्रहण ग्रहण समारोह ये बता देगा। जी।
एक, महाराष्ट्र और झारखंड में हरियाणा के चुनावों का क्या असर देखते हैं, मनोबल या वास्तविक ग्राउंड पर?
सर सबसे पहले तो लोगों की ये गलतफहमी दूर हो गई कि भाजपा तो खत्म हो गई, भाजपा का तो डाउनफॉल शुरू हो गया, भाजपा तो सर भाजपा इस इस चुनाव की जो सबसे बड़ी खासियत थी ना, भाजपा ने अपने लोएस्ट लेवल से चुनाव शुरू किया था। जब चुनाव अभियान शुरू हुआ है तो भाजपा पंद्रह सीटों के आसपास थी और भाजपा ने जानबूझ के भी कुछ ऐसी इमेज बनाई थी, ऐसा कुछ परसेप्शन बनाया था समाज में कि ना ना हम तो पंद्रह सीट में, हुड्डा साहब तो जीत गए साहब, पचहत्तर सीट आओगी। तो पंद्रह सीटों से अभियान की शुरुआत करके और धारा के विपरीत तैरते हुए धारा का मुंह मोड़ दिया। गंगा जी ना हरिद्वार तक उल्टे ले गए गोमुख तक। सर ये जो मोरल बूस्टर है ना संगठन का, और दूसरे राहुल गांधी के यहां पप्पू लिख दिया, दोबारा दोबारा लिख दिया। सर उसका नतीजा आप देख लो, महाराष्ट्र में उसको अभी से उसको रिजेक्ट कर दिया। इंडिया अलायंस में, एमवीए में, वो क्या नाम उद्धव ठाकरे ने बोल दिया ना भाई सीएम चेहरा डिक्लेयर करो और सीएम चेहरा हम होंगे, तुम्हारी औकात क्या है, तुम्हारे पास है क्या। Sir same thing is happening in UP. UP में जो सर एक बात बता दूं आपको, जो बहराइच दंगा हुआ है वो जानबूझ के समाजवादी पार्टी ने आयोजित प्रायोजित किया सिर्फ मुस्लिम वोट बैंक को अपने साथ वापस लाने के लिए।
क्यों? क्योंकि वो बिल्कुल नहीं चाहते कि मुसलमान जो है राहुल गांधी की तरफ खिसक जाए, जैसा कि उन्होंने लोकसभा चुनाव में और इस, इस हरियाणा वाले विधानसभा चुनाव में। सर वोट देना एक अलग चीज होती है, सुनिए, वोट तो हमेशा से मिलता आया है हरियाणा में कांग्रेस, पर जो केमिस्ट्री थी ना सर, एक होता है वोट दे दिया चलो बेमन से दे दिया, सर जो केमिस्ट्री थी ना कांग्रेस की मुसलमानों के साथ हरियाणा के चुनाव में, वो बड़ी खतरनाक थी, वो बहुत खतरनाक केमिस्ट्री थी। मामन खा के बयान सुन लीजिए और वोटिंग परसेंटेज देख लीजिए, जो उत्साह था मुसलमानों में वोट देने का हरियाणा में। सर इस चीज से अखिलेश के कान खड़े हो गए कि यार ये तो मुसलमान तो कांग्रेस की तरफ बहुत तेजी से खिसक रहा है। तो सर ये बहुत खतरनाक स्थिति है और इसको बचाने के लिए और मुसलमानों को और सर देखिए, मुसलमान को अपने पाले में रखने के लिए उसको भाजपा का भय दिखाना जरूरी है। भाजपा से डराओगे तभी मुसलमान तुम्हारे खेमे में रहेगा। इसके लिए ये बहराइच दंगा प्रायोजित कर दिया गया, आयोजित कर दिया गया और अब वहां खुल के पॉलिटिक्स हो रही है। तो सर ये इस हरियाणा के उपचुनाव ने राहुल गांधी को फिर से बैकफुट पे ला दिया है। यूपी में अखिलेश यादव और महाराष्ट्र में स्पेशली उद्धव ठाकरे और वो क्या नाम शरद पवार वाली पार्टी, वो अग्रेसिव हो गए हैं। अब सर बात यह है कि उद्धव ठाकरे मुस्लिम वोट, महाराष्ट्र में मुस्लिम वोट हासिल करने के लिए कहां तक गिरता है? मतलब ये तो इससे बड़ी विडंबना तो कुछ हो ही नहीं सकती ना कि बाला साहब ठाकरे का लड़का मुस्लिम परस्ती में जो है एकदम चेक वाली लुंगी पे, सोच के देखिए सर, उद्धव ठाकरे चेक वाली लुंगी, इतनी लंबी दाढ़ी, बगैर मूछ की टोपी वोपी पहन के कैसा लगेगा सर? हरियाणा से चुनाव ने ना बहुत या अच्छा एक चीज आपको बताऊं, आज से दस साल बाद जब वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य का जब इतिहास लिखा जाएगा ना, तो हरियाणा चुनाव उसमें सबसे इंपॉर्टेंट घटना मानी जाएगी, क्योंकि यहां से पूरा दिशा परिवर्तन हुआ है भारतीय राजनीति का।
हम्म।
ये स्थिति है आज की हरियाणा की। और आज से हरियाणा का जाट अब धीरे धीरे भाजपा की तरफ मुड़ेगा। हुड्डा साहब से मोह भंग हो चुका है। इस इस हार के लिए सीधे सीधे जाटों ने हुड्डा साहब को दोषी ठहराया है। दीपेंद्र हुड्डा की जो नीतियां थी इस तरीके से मतलब नग्न जातीय राजनीति जो उन्होंने की, स्पेशली विनेश फोगाट को लेके जो राजनीति हुई, पहलवानों को लेके जो राजनीति हुई, इसको एक जाति विशेष का जो आंदोलन बना दिया गया, पहलवानों वाला आंदोलन, इसने बल्कि उल्टा कांग्रेस को फायदा तो नहीं, नुकसान किया, क्योंकि इस आंदोलन और इस पूरे नाटक के वो जो एयरपोर्ट पे रिसीव करके रोड शो करके बलाली तक ले जाने वाला जो नाटक था ना, उसने 35 जातियों को भूपेंद्र हुड्डा के खिलाफ लामबंद किया है। वो पोलराइजेशन उसी दिन से शुरू हो गया था, क्योंकि आम पब्लिक ने देखी यार ये तो इनका, ये तो इनका नाटक है, पूरी खाप पॉलिटिक्स हो रही है यहाँ तो। ये स्थिति है सब।
बाबा जी, जिस तरीके से आपने बताया, मेरे हिसाब, मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ से Rahul Gandhi back to pavilion में लौट चुके हैं। दो तीन चार महीने के बाद वो थोड़े से लॉन्च हुए, इस बार थोड़े से उड़े और फिर दोबारा आगे पप्पू करण हो गया और उसके बाद दोबारा से पेट्रोल भरवाने चले गए हैं। और बीजेपी जो अभी तक हल्के में ले रही थी और पप्पू इमेज के सहारे जीतने की कोशिश कर रही थी, बीजेपी को समझ में आ गया कि भाई, और अच्छा हुआ बीजेपी को झटका लगा, क्योंकि बीजेपी और कहीं ज्यादा एनर्जेटिक मैनर में, एक तो बीजेपी का भ्रम टूट गया, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास वगैरह वाला, वो जो भ्रम टूटा ना वो बहुत बुरा टूटा। और वहां से जो बटोगे तो कटोगे और बटोगे तो महफिलें, उनके घरों में महफिलें सजेंगी, वो जो नारे आए हैं ये साफ बता रहे हैं कि बीजेपी को समझ में आ गया भाई विश्वास तो नहीं करेंगे, तो सबका विकास जो हो रहा है होने दो, जो हम कर रहे हैं वो तो करना ही पड़ेगा और हमारी राजनीति नहीं बदलेगी। और यहां राहुल गांधी ने अधूरी सफलता, राहुल गांधी की जो अधूरी सफलता, ठीक है छप्पन के फेर से बाहर आ गए लेकिन सौ के अंदर अंदर रह गए, तो अधूरी सफलता, मेरा ऐसा मानना है। इन्हें लगभग लगभग डेढ़ सौ से दो सौ सीटें लेके आना चाहिए था और बीजेपी को अंडर 180 या वन, मतलब 180 या 170 के आसपास तक रोकना चाहिए। रुक जाती तो शायद रिवाइवल ऑफ राहुल गांधी हम देख सकते थे। लेकिन अधूरी सफल, राहुल गांधी की जो अधूरी सफलता है इसने बीजेपी को पूरा कर दिया।
और बीजेपी उठ खड़ी हुई और एक इस लेवल पर उठ खड़ी हुई, अब उसे पछाड़ पाना ना के मतलब नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल साफ तौर पर दिखाई दे। और बीजेपी जिस द्वंद में थी उस द्वंद से बाहर निकल चुकी है, मुझे ऐसा लगता है। बाबा जी जो आपने टाइम दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कोई कंक्लूडिंग रिमार्क?
नहीं सर, बस इतना है कि आज का शपथ ग्रहण समारोह देखते हैं और आज का मोदी का भाषण जो है ना, मैंने बोला ना जैसे आज मोदी जी और बीजेपी आज से अपने महाराष्ट्र और झारखंड चुनाव का श्री गणेश करेंगे, चुनावी अभियान का। इसलिए आज का जो वो इवेंट है वो देखने लायक होगा, सुनने लायक होगा। उससे बहुत सारे संकेत मिलेंगे कि भारतीय राजनीति अब किस दिशा में आगे बढ़ रही है। और आज के, आज के इस शपथ ग्रहण से एक और चीज क्लियर होगी कि भाजपा और संघ के बीच में जो थोड़ी सी गलतफहमियां भाजपा को हो गई थी कि हम संघ के बिना भी सरवाइव कर सकते हैं, अब हमें संघ की जरूरत नहीं है, अब हम काफी बड़े हो गए हैं, तो संघ ने इस हरियाणा चुनाव में सर ये भी मैसेज दे दिया कि नहीं बेटा, अभी तुम बच्चे हो, अभी पापा को, अभी पापा हैं।
जी।
हरिमोहन भाई बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया sir, thank you very much.
ठीक है बाबा जी, आपने समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल ज्योतिर्मय और बाबा जी के चैनल baba ramdass या baba ki khari khoti, दोनों को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। बाबा जी बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.
राम राम जी, जय श्री राम।
जय श्री राम।